Hello everyone, welcome back to our YouTube channel Wealth Unlimited. आज की इस वीडियो में हम एनालिसिस करने वाले हैं सम टॉप मोमेंटम Stocks, जहां पर मुझे लगता है एक काफी अच्छा पोटेंशियल है ब्रेकआउट देने का और ये पर्टिकुलर स्टॉक जल्दी आपको मोमेंटम दिखा सकते हैं। So before starting the video मैं आपको बता दूं, इस चैनल पे जो भी कंटेंट हम रखते हैं that is completely free of cost, और अगर आपको किसी भी तरह का इन्वेस्टमेंट करना है तो आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से डिस्कस करने के बाद ही करें। रिसेंटली हमने अपने चैनल पे वीडियोस रखी है in relation to multi bagger stocks to buy now, जहां पर हमने एक्सिस बैंक, जुपिटर वैगन के स्टॉक को डिस्कस किया था। साथ ही साथ हमने केपी ग्रुप के बारे में आपको कंप्लीट एनालिसिस करके बताया था और आपको क्लियरली बोला था कि वोडाफोन आइडिया एफपीओ एक आप काफी बड़ी अपॉर्चुनिटी हो सकती है और इस पर्टिकुलर एफपीओ में जरूर पैसा बनते हुए आपको दिखाई दे सकता है when lot of foreign institution money is flowing into it, right. कल की वीडियो की बात है, कल के दिन हमने जो स्टॉक डिस्कस किया था वो था जुपिटर वैगन्स का। ये वीडियो मैं एक बार आपको प्ले करके दिखाना चाहता हूँ, राइट। आप देख सकते हैं इस वीडियो में मैं आपको समझाने की ट्राई कर रहा था कि जो वॉल्यूम है वो इस पर्टिकुलर स्टॉक में हमें काफी ज्यादा स्ट्रांग रखते हैं और जो ये एक प्राइस मोमेंटम है जो इसमें एक अपवर्ड जर्नी में शिफ्ट होता हुआ दिखाई दे रहा है और हायर हाई हायर लो के पैटर्न बनाता हुआ हमें दिखाई देता है। इस वीडियो में मैंने आपको क्लियरली बताया है कि ये जो स्टॉक है एक नया 52 वीक हाई बना सकता है और साथ ही साथ मैंने आपको ये ड्रॉ करके तो बताया ही और आपको पाथ बना के भी दिखाया था कि there are very high chances कि इस पर्टिकुलर स्टॉक में एक मैसिव ब्रेकआउट आपको देखने के लिए मिल सकता है जो इस स्टॉक को लेके जा सकता है further to the new 52 week high, right. और आज के दिन इस पर्टिकुलर स्टॉक में एक काफी अच्छी इनसाइड कैंडल खुलती है और जैसे ही आपको ये ब्रेकआउट लेवल 400 के ऊपर निकलता है एक मैसिव अपमूव देखने के लिए मिलता है इन जुपिटर वैगन स्टॉक, जहां पे ये पर्टिकुलर स्टॉक 442 रुपीस तक जाता है और साथ ही साथ the stock was रफली 10% अप ड्यूरिंग द डे। आज के दिन मुझे लगता है कि इसमें एक काफी स्ट्रॉन्ग मोमेंटम देखने के लिए मिला है और ये जो ब्रेकआउट आपको देखने के लिए मिला था इसमें वॉल्यूम्स आए थे। However towards the end of the day यहाँ पे थोड़ी करेक्शन होते हुए दिखाई दी है, बट मुझे अभी भी लगता है कि जो रेलवे सेक्टर है वो आपके रडार पे रहना चाहिए और यहाँ पे ये फर्दर इस पर्टिकुलर लेवल के ऊपर सस्टेन करने पे, राइट, 440 के ऊपर सस्टेन करने पे आपको एक फ्रेश ब्रेकआउट देके जा सकता है और एक नए हाइज लगाता हुआ दिखाई दे सकता है। सिमिलरली हमने आइडिया के स्टॉक को डिस्कस किया था। आइडिया के स्टॉक में हमने आपको क्लियरली एफपीओ में बताया था कि मैं इसमें अप्लाई करने वाला हूं। जो हमारे इनिशियल टारगेट रहने वाले हैं that is going to be 15 and 16 rupees, जो हमें अचीव होते हुए भी दिखाई देंगे जल्दी, राइट। लॉन्ग टर्म में अभी भी मैं इस कंपनी में काफी बुलिश हूं और जिस तरह की वॉल्यूम्स हमें देखने के लिए मिल रही है इस पर्टिकुलर एफपीओ के बाद, तो मुझे लगता है कि जल्द ही ये जो कंसोलिडेशन फेज है आइडिया का ये ब्रेक होता हुआ आपको दिखाई दे सकता है और once it start sustaining above the 14.50 price level, तो यहाँ पे आपको एक मोमेंटम आता हुआ दिखाई दे सकता है which can take stock to the further level of 16 and 16.50 in near term, right.
चलिए, ये तो थे पुराने Stocks और अब बात करते हैं पहले स्टॉक की जहाँ पे आपको एक काफी अच्छा मोमेंटम देखने के लिए मिल सकता है इन नियर टर्म और जहाँ पे रिस्क भी मुझे काफी कम लगता है, that is going to be Bajaj Finance. Recently company के रिजल्ट आए हैं and company has done really well और आप देख सकते हैं यहाँ पे इस पर्टिकुलर लेवल पे एक काफी अच्छे डाउन टर्न के बाद स्टॉक ने एक अपवर्ड जर्नी स्टार्ट की है और यहाँ पे with the good price action, right, अगर आप देखें तो ये जो बड़ी ग्रीन कैंडल आपको दिख रही है यहाँ पे दर्शा रहा है कि यहाँ पे किसी ने एक अच्छी वॉल्यूम बाय की है इस पर्टिकुलर स्टॉक में। After a very long period जब ये पर्टिकुलर स्टॉक काफी डाउन, डाउन ट्रेंड में था, आप देख सकते हैं सिंस रफली around, let me cut this, October 2023 से ये पर्टिकुलर स्टॉक आपको 24 टू 25% डाउन मिला है। उसके बाद अब इस पर्टिकुलर जो स्टॉक है उसमें एक पैटर्न में शिफ्ट होता हुआ दिखाई दे रहा है। अभी तक ये जो पर्टिकुलर स्टॉक था ये लोअर लो लोअर हाइज बनाता हुआ आ रहा था। अब के टाइम पर अगर आप देखें तो सिमिलरली जो इसका प्राइस मोमेंटम है, जैसा आपको जुपिटर वैगन में देखने के लिए मिला, स्टॉक ऊपर गया नीचे आया, स्टॉक ऊपर गया नीचे आया, स्टॉक ऊपर जा रहा है and there is a very good chance कि जल्दी ये पर्टिकुलर स्टॉक आपको 7600 रुपीस तक जाता हुआ दिखाई दे सकता है, राइट। सो जो मुझे लगता है कि यहाँ पे आपको जल्दी 7600 के टारगेट्स देखने के लिए मिल सकते हैं और हो सकता है ये कल के दिन ही आपको देखने के लिए मिल जाए, because जो कंपनी के रिजल्ट्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा स्टेबल आए हैं, हेल्दी रिजल्ट्स आए हैं। और यहाँ पे अगर आप देखें तो जो मैंने आपको कंटिन्यूसली बताता हूँ, ये जो मूविंग एवरेजेस का क्रॉसओवर देखने के लिए मिल रहा है, small moving averages long moving averages के ऊपर जाने की ट्राई कर रहे हैं, which shows that company is gaining strength, the chart is gaining strength. और जल्दी आपको ऐसा हो सकता है कि इस कप एंड हैंडल चार्ट का भी ब्रेकआउट देखने के लिए मिल जाए, राइट। मैं आपको बना के दिखा देता हूं ताकि आपको ये क्लियर रहे। And, uh, let me get you the arc, there is the first cup, right, and this is going to be the its handle, right. और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो ब्रेकआउट है ये ऑलमोस्ट हो चुका है और यहाँ पे इसने अपने आप को रीटेस्ट भी कर लिया है। तो ये पर्टिकुलर जो स्टॉक है 7600 and further to the level of 7800 के लिए जाने के लिए तैयार है। हाउएवर अगर आप देखें तो यहाँ पे काफ़ी बड़ा रेजिस्टेंस जोन खड़ा है इस पर्टिकुलर स्टॉक के लिए on the level above 7800 to 8000। तो वहाँ पे आप एक बार अपने प्रॉफिट बुकिंग के बारे में सोच सकते हैं और अगर ये स्टॉक 8000 रुपीज़ के ऊपर सस्टेन करता है तो यहाँ पे एक फ्रेश ब्रेकआउट आपको देखने के लिए मिलेगा on the level above eight to eighty two hundred rupees, right. तो पहला स्टॉक इस वीडियो का था Bajaj Finance और अब जो नेक्स्ट स्टॉक मैं जिस वीडियो में जो डिस्कस करने वाला हूं that is a bit risky stock और आपको इस पर्टिकुलर स्टॉक को अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर डिस्कस करना चाहिए। मुझे लगता है यहाँ पे भी एक मैसिव अपॉर्चुनिटी बन सकती है। ये जो पर्टिकुलर कंपनी है ये iron ore and iron steel के उसमें काम करती है और ये जो स्टॉक था, राइट, आज से रफली around 1 year back I saw this particular stock at a level of 60 rupees, right. ये जो आप यहाँ पे प्राइस देख रहे हैं 75-60 रुपीस का, I spotted this stock and I saw a big buying coming.
Into Jai Balaji Industries on the NSE stock exchange, right? Personally मैंने इस पर्टिकुलर स्टॉक में कोई ट्रेड नहीं लिया था, ना मेरे पास करंटली ये स्टॉक है, राइट? बट ये जो स्टॉक है आपको ऑलरेडी जुलाई 2023 से, राइट, रफली 1200% के रिटर्न्स दे चुका है, विच इज ह्यूमंगस। जो कंपनी की बैलेंस शीट है वहाँ पे आपको बहुत बड़ा टर्न अराउंड देखने के लिए मिला है। कंपनी के फाइनेंशियल्स काफी अच्छी तरीके से ग्रो हो रहे हैं और मुझे लगता है कि यहाँ पे एक बार फिर जो आज का रिजल्ट आया है इस स्टॉक का, उसके बाद एक मोमेंटम दिखाई दे सकती है। I will reset the reset the chart view और अगर आप देखें यहाँ पे, राइट, तो ये stock on the level above 1109 rupees और you can say आज का हाई क्रॉस होने के बाद 1090 रुपीस, राइट, ये जो आपको हाई देखने के लिए मिल रहा है, इस लेवल को क्रॉस करने के बाद एक ब्रेकआउट इसमें देखने के लिए मिल सकता है। तो कल के दिन ये स्टॉक आपको रडार पे रखना चाहिए। ये मुझे लगता है कि यहाँ पे अगेन प्राइस मोमेंटम शिफ्ट होगा और ये जो डब्ल्यू पैटर्न है इसका ब्रेकआउट देगा और ये अगेन अपने 52 वीक हाई 1326 को टच करने के लिए जा सकता है। तो यहाँ पे जो आपको इस स्टॉक में मोमेंटम देखने के लिए मिलेगा वो रफली अराउंड 17 टू 20% का मोमेंटम शॉर्ट टर्म में आपको देखने के लिए मिल सकता है। दो दिन अगर ये पर्टिकुलर स्टॉक सर्किट मारता है तो आप इस पर्टिकुलर स्टॉक में निकल जाइए। 5 से 10% का प्रॉफिट दो दिन या तीन दिन में बहुत होता है। आप अगर शॉर्ट टर्म के ट्रेडर हैं तो यहाँ पे एक अच्छा प्रॉफिट कमा सकते हैं, प्रोवाइडेड यहाँ पे रिस्क भी काफ़ी ज़्यादा है, तो जो आपके स्टॉप लॉसेज होने चाहिए वो भी काफ़ी स्ट्रिक्ट रहने चाहिए। और 1000 के नीचे अगर क्लोजिंग आती है तो यहाँ पे आपको एग्जिट करने के बारे में सोचना चाहिए, right? The third stock which I wanted to discuss in this video was of uh, Som Distilleries, SDBL करके कंपनी है। ये हमारे चैनल पे काफ़ी टाइम से हमने इसे डिस्कस किया है। पिछले एक साल में हमने इसे रफली अराउंड 180 से 300, 390 तक जाता हुआ देखा है और अभी मुझे लगता है कि यहाँ पे एक बार फिर से मोमेंटम आना स्टार्ट हो चुका है। हाउएवर आज के दिन यहाँ पे काफ़ी बड़ी सेलिंग देखने के लिए मिली क्योंकि स्टॉक के रिजल्ट्स थे और अगर आप देखें तो बट यहाँ पे इंस्टीट्यूशंस का जो बाइंग है वो क्लियरली दिखाई दे रही है by checking the huge large volumes. साथ ही साथ आप देख सकते हैं जो कंपनी है अब एक राउंडिंग बॉटम पैटर्न बना रही है, राइट। ये जो पैटर्न है ये यहाँ पे बनता हुआ दिखाई दे रहा है और ये भी हायर हाई हायर लो बनाना स्टार्ट कर दिया है इस कंपनी ने। तो जल्द ही अगर ये स्टॉक, राइट, आप देखिए यहाँ से ऊपर गया, नीचे आया, यहाँ से ऊपर गया, नीचे आया, यहाँ से ऊपर गया, राइट। और अब यहाँ पे अगर एक बार ये सपोर्ट ले ले ऑन the level above 330, 329, तो यहाँ पे आपको एक ब्रेकआउट देखने के लिए मिल सकता है जो लेके जाएगा इस पर्टिकुलर स्टॉक को 390, जो इसका 52 वीक हाई है। ओके, तो आपको यहाँ पे ये चीज़ रडार पे रखनी चाहिए। ये मैं यहाँ पे बना देता हूँ। ये, ये जो इसका रेड लाइन है ये पहले टारगेट मुझे लगता है कि इस पर्टिकुलर स्टॉक में बन सकते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो चार्ट है यहाँ पे 340 के आसपास अपना कैरेक्टर चेंज करता हुआ हमें दिखाई दे सकता है। तो S D B, S D B L का स्टॉक भी आपको फोकस में रखना चाहिए। And the last stock which I wanted to discuss in this video was of Himadri Speciality Chemical. This stock has been giving amazing res- results. Okay, let me reset the chart view. What?
Okay, what happened here? Himadri Speciality, right. So this is the stock. काफ़ी अच्छे रिटर्न्स दिए है इस पर्टिकुलर स्टॉक ने भी, काफ़ी अच्छी बाइंग जोन्स हमें देखने के लिए मिली है। अभी ये जो स्टॉक है एक रेजिस्टेंस के पास है, जिस हिसाब से इसके रिजल्ट्स आए हैं तो मुझे लगता है कि इस रेजिस्टेंस को क्रॉस कर सकता है। हाउएवर जो बाइंग इस स्टॉक में इनिशिएट होती है वो होती है on the level above 400 rupees. ठीक है, मैं आपको यहाँ पे मेंशन कर लेता हूँ, 52 वीक हाई के ऊपर ही आपको यहाँ पे एक फ्रेश ब्रेकआउट आता हुआ दिखाई देगा। यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव सप्लाई है। जो बाइंग आई थी, जो बाइंग देखने के लिए मिली थी वो थी रफली अराउंड 300 से 314 के आसपास। ठीक है, ऑलरेडी वहाँ से ये sixty seventy percent, sixty seventy rupees ऊपर आ चुका है, तो रफली अराउंड ऑलरेडी ये आपको 300 से 26% के रिटर्न दे चुका है। अब मुझे लगता है अगर इस पर्टिकुलर स्टॉक को सस्टेन करना होगा तो हायर हाई का जो पैटर्न है वो कंटिन्यू रखना होगा, और अगर ये स्टॉक 400 रुपीज़ के ऊपर जाएगा तभी एक आपको मोमेंटम दिखा सकता है। तो ये थे वो कुछ स्टॉक जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता था। That's it for today, and I hope I was able to give you good overview on these stocks and what are my reasons and logics behind entering a stock and finding a right momentum. That's it for today. Happy investing.